नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपसे वादा किया था कि 5000 साइंस के क्वेश्चन आपको याद कराएंगे, रटवा देंगे वन लाइनर के फॉर्मेट में। दोस्तों, पिछले 30 साल से जो बार बार आए हैं वो पूरे क्वेश्चन एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार आपका रिवीजन करवा दूंगा मैं। एक भी क्वेश्चन आपका इधर से उधर नहीं होना चाहिए, साइंस में पूरे नंबर आना चाहिए। उसी की ये सीरीज है, इसमें भी आपको 200 क्वेश्चन लेकर आए हैं। बहुत ही शानदार सिलेक्टेड टॉपिक वाइज क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, आपको पढ़कर मजा आएगा और ये क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो तैयार हो जाइए अच्छे से पूरे मन लगा के इन क्वेश्चन को याद करने के लिए। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन में दिख रहा है। हाँ, प्लीज एक बार सभी लाइक कर दीजिए। मैं बीच में एक बार भी आपसे किसी से भी, नए स्टूडेंट पुराने स्टूडेंट, किसी से भी लाइक करने के लिए नहीं बोलूंगा। सभी एक बार स्टार्टिंग में प्लीज लाइक कर देना वीडियो को। विद्युत अपघटन में ऑक्सीकरण ऑक्सीडेशन होता है किस पर? तो विद्युत अपघटन में जो ऑक्सीकरण होता है, जिसको इंग्लिश में ऑक्सीडेशन बोलते हैं, ये एनोड पर होता है, याद रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। परमाणु के नाभिक की खोज किसने की है? तो परमाणु के नाभिक की खोज करता है आपके Rutherford, very IMP question, Rutherford ने की है। परमाणु के नाभिक में क्या-क्या होता है? तो परमाणु के नाभिक के अंदर होता है एक तो प्रोटॉन होता है और दूसरा होता है आपका न्यूट्रॉन। और इलेक्ट्रॉन कहाँ होते हैं? तो नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते हैं इलेक्ट्रॉन, याद रखना, नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाएंगे, नाभिक के अंदर प्रोटॉन न्यूट्रॉन होता है। एक तत्व के परमाणु में प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या कहलाएगी? तो एक तत्व का जो परमाणु है उसमें जो प्रोटॉन की संख्या होगी या इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी वो परमाणु संख्या कहलाती है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन। ऐसे परमाणु जिनके परमाणु क्रमांक समान होते हैं, द्रव्यमान भिन्न भिन्न होते हैं, उनको क्या कहेंगे? तो क्रमांक समान लेकिन द्रव्यमान अलग अलग, तो उनको समस्थानिक कहेंगे, याद रखिएगा। समस्थानिक में द्रव्यमान भिन्न भिन्न होगा, क्रमांक एक सा। ऐसे परमाणु जिनकी द्रव्यमान संख्याएं समान होती हैं लेकिन परमाणु संख्या भिन्न भिन्न होंगी, तो द्रव्यमान एक सा है, अब संख्या परमाणु संख्या भिन्न भिन्न है, इनको समभारिक। देखिए, जिसमें द्रव्यमान भिन्न है समस्थानिक, जिसमें द्रव्यमान एक सा है समभारिक, द्रव्यमान एक सा है समभारिक। आधुनिक आवर्त सारणी प्रस्तुत की थी किसने? तो आधुनिक आवर्त सारणी प्रस्तुत की है मेंडलीफ ने। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है ये। आवर्त सारणी के उदग्र तथा क्षैतिज स्तंभों को क्या कहा जाता है? तो उदग्र इनको कहा जाता है आपका वर्ग या ग्रुप, और क्षैतिज वालों को कहा जाता है आवर्त। ठीक है, वर्ग और आवर्त ये दो चीजें होती हैं आवर्त सारणी में। आवर्त सारणी का पहला तत्व कौन सा? सबसे पहला तत्व है आपका हाइड्रोजन, आपको सभी को पता होगा। कमेंट करके बताइए। ऑक्सीजन, हम सांस लेते हैं, आप सभी को पता है ऑक्सीजन के बारे में, तो ऑक्सीजन आवर्त सारणी में कौन से नंबर का तत्व है? ऑक्सीजन आवर्त सारणी में कौन से नंबर का तत्व है? सभी स्टूडेंट कमेंट करके बताइए। तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किसने किया था? तो डोबरेनियर ने सबसे पहले तत्वों का वर्गीकरण किया था। आधुनिक आवर्त सारणी में वर्गों तथा आवर्ती की कुल संख्या कितनी है? तो क्रमशः वर्ग हैं 18 और आवर्त हैं आपके 7। आधुनिक आवर्त सारणी की बात हो रही है।
नॉन स्टिक बर्तन किसके बने होते हैं? तो नॉन स्टिक बर्तन जो है ये टेफ्लॉन के बने होते हैं, नॉन स्टिक बर्तन। अयस्क में उपस्थित अशुद्धि क्या कहलाता है? तो अयस्क में उपस्थित अशुद्धि को गैंग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गैंग। अयस्क में उपस्थित अशुद्धि। खनिजों एवं अयस्कों से धातु प्राप्त करने की विधि क्या कहलाती है? तो इसको धातु कर्म कहा जाता है, खनिजों एवं अयस्कों से धातु प्राप्त करने की विधि को। बर्तनों में कलई के लिए उपयोग होता है, तो कलई के लिए अमोनियम क्लोराइड का उपयोग होता है बर्तनों में, याद रखिएगा। किसका उपयोग होता है? अमोनियम क्लोराइड का। पटाखों में हरा रंग किससे होता है? तो बेरियम के कारण पटाखों में हरा रंग होता है। आतिशबाजी के दौरान आपको लाल चटक रंग दिखाई दे तो इसका क्या मतलब है? तो यदि कोई फटाखा फूट रहा हो, ऊपर आतिशबाजी होती है शादियों में भी, लाल चटक रंग का कारण आपका स्ट्रांशियम होता है, एस आर की उपस्थिति के कारण स्ट्रांशियम। भविष्य का ईंधन किसको कहा जाता है? तो हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा जाता है। कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। मार्श गैस कहलाती है, तो मीथेन गैस को मार्श गैस कहते हैं, यह भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नोबेल गैस किसको कहा जाता है? तो हीलियम को नोबेल गैस कहा जाता है, याद रखिए, नोबेल गैस हीलियम को। अब यहां सर्वाधिक लिख गया, अगले सर्वाधिक हल्की गैस कौन सी है? तो सबसे ज्यादा हल्की गैस या तत्व हाइड्रोजन है, याद रखिएगा। सबसे हल्की धातु कौन सी है? अभी तत्व की बात हो रही थी, अब गैस की बात हो रही थी, अब धातु की बात हो रही है। लिथियम सबसे हल्की धातु है। सबसे भारी धातु कौन सी है? ओस्मियम सबसे भारी धातु के श्रेणी में आता है। सबसे कठोर धातु कौन सी है? तो प्लेटिनम सबसे कठोर धातु कहलाती है, प्लेटिनम। सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? तो हीरा सबसे कठोर पदार्थ है, याद रखिएगा, हीरा सबसे कठोर पदार्थ। सर्वाधिक प्रत्यास्थ धातु होती है तो स्टील सर्वाधिक प्रत्यास्थ धातु होती है। गुब्बारों तथा वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? तो हीलियम गैस, और आजकल नाइट्रोजन भी भरने लगे हैं, लेकिन हीलियम गैस ज्यादातर भरी जाती है। गुब्बारों में भी, गुब्बारों में तो हीलियम गैस भरी जाती है, वायुयान के टायरों में कहीं कहीं नाइट्रोजन गैस भी आपको आ जाएगा, तो हीलियम या नाइट्रोजन जो भी है लगा देना। अश्रु गैस है तो क्लोरो एसिटोफिनोन ये अश्रु गैस कहलाती है। हंसाने वाली गैस कौन सी है? तो नाइट्रस ऑक्साइड कहा जाता है, एन टू ओ, यहां पर टाइपिंग मिस्टेक है, N two O, N two O को कहा जाता है नाइट्रस ऑक्साइड, हंसाने वाली गैस, लाफिंग गैस। जल की अस्थायी कठोरता का कारण है, तो जल की जो अस्थायी कठोरता, स्थायी नहीं अस्थायी पूछी गई है, अस्थायी में होता है कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट घोले होने के कारण अस्थायी कठोरता होती है। और स्थायी कठोरता किससे होती है? तो स्थायी कठोरता होती है कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट के कारण। देखिए यहां पर कैल्शियम मैग्नीशियम दोनों जगह है, लेकिन एक जगह है bicarbonate, calcium bicarbonate magnesium bicarbonate अस्थायी कठोरता, कैल्शियम सल्फेट मैग्नीशियम सल्फेट स्थायी कठोरता। जल की स्थायी और अस्थायी कठोरता दूर की जा सकती है, तो जल में सोडियम कार्बोनेट को मिला दीजिए, अस्थायी और स्थायी दोनों कठोरताएं दूर हो जाएंगी। जल का शुद्ध रूप क्या है? सबसे शुद्ध रूप होता है वर्षा का जल। कमेंट करके बताइए सबसे शुद्ध जल या वर्षा के जल का पीएच मान कितना होगा? शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए।
भारी जल जिसको डी टू ओ बोलते हैं, आप सभी को पता है इसका अणुभार कितना है, तो डी टू ओ का अणुभार होता है आपका बीस, ट्वेंटी। भारी जल खोज 1932 यूरे तथा वॉशवर्न ने की थी। इसका रासायनिक नाम क्या है? तो भारी जल का देखो इसमें पांच छह क्वेश्चन बता दिया आपको। सबसे पहले भारी जल को क्या बोला जाता है? Deuterium oxide. इसका रासायनिक सूत्र क्या है? तो डी टू ओ। इसकी खोज कब हुई थी? तो 1932 में। भारी जल की खोज किसने की? तो यूरे तथा वॉशबर्न ने भारी जल की खोज की थी, याद रखिएगा। कृत्रिम वर्षा के लिए प्रयोग में लाया जाता है तो सिल्वर आयोडाइड का कृत्रिम वर्षा के लिए प्रयोग किया जाता है, यूज किया जाता है। लोहे का सबसे शुद्ध रूप कौन सा है? तो पिटवा लोहा, ये लोहे का सबसे ज्यादा शुद्ध रूप है। लोहे के किस रूप में कार्बन की मात्रा न्यूनतम होगी, सबसे कम होगी? तो जो पिटवा लोहा होगा इसमें कार्बन की मात्रा सबसे कम होगी। लोहे की मात्रा सर्वाधिक किसमें होगी? पालक के पत्तों में हरी सब्जी खाएंगे तो आयरन आपको भरपूर मात्रा में मिलेगा। लोहे को जंग से बचाने के लिए चढ़ाई गई परत कौन सी होती है? तो जिंक की परत होती है। इसके इंग्लिश में बोलते हैं गैल्वेनाइजेशन और हिंदी में बोलते हैं जस्तीकरण, जिंक की परत। विद्युत तथा ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक कौन है? तो चांदी विद्युत और ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक है। शुद्धतम सोना होता है तो 24 कैरेट, ये शुद्धतम सोने का 24 कैरेट गोल्ड है, मतलब शुद्ध सोना है, बिल्कुल 100% सोना है। 18 कैरेट सोने में शुद्ध सोना कितना होता है? तो 18 कैरेट में 75% केवल शुद्ध सोना होगा। बेवकूफों का सोना किसको कहा जाता है? तो पाइराइट को बेवकूफों का सोना कहा जाता है। लोहा, निकिल एवं क्रोमियम मिश्र धातु हैं, तो ये स्टेनलेस स्टील की मिश्र धातु है। कौन कौन सी? लोहा, निकल और क्रोमियम से मिलकर बनता है स्टेनलेस स्टील। सोल्डर टांका मिश्रण है, तो सोल्डर या टांका जो है ये सीसा और टिन का मिश्रण कहलाता है। क्वार्ट्ज में होता है तो सिलिकॉन और ऑक्सीजन ये क्वार्ट्ज में पाया जाता है। प्राकृतिक रबड़ बहुलक है तो आइसोप्रीन का प्राकृतिक रबड़ जो है ये बहुलक होता है, आइसोप्रीन का बहुलक होता है। सबसे उत्तम कोयला कौन सा है? तो एंथ्रेसाइट सबसे उत्तम कोयला है। यहां पर टाइपिंग मिस्टेक है, सही कर लेना। एंथ्रेसाइट सबसे उत्तम कोयला कहलाता है। कांसा मिश्र धातु किस किस की होती है? तो जो कांसा बना होता है, कांसा, ये तांबे और टिन का मिश्र धातु कहलाता है। कच्चे फलों को पकाने के लिए प्रयोग किया जाता है किसका? तो कच्चे फलों को पकाने के लिए आपका एथिलीन और एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। किस किस का? एथिलीन और एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है कच्चे फलों को पकाने के लिए। लोहे को इस्पात में बदलने के लिए मिलाया जाता है, तो लोहे को इस्पात में बदलने के लिए निकेल धातु को मिलाया जाता है, याद रखिएगा। कैमरा, दूरबीन के लेंस, विद्युत बल्ब तथा धूप का चश्मा, इन सब में कौन सा कांच प्रयोग होता है? तो कैमरे में, दूरबीन में, विद्युत बल्ब में और धूप के चश्मे में फ्लिंट कांच का प्रयोग किया जाता है, याद रखिएगा। पारा का प्रमुख अयस्क, पारा का प्रमुख अयस्क है तो सिनेबार पारा का सबसे प्रमुख अयस्क कहलाता है। कैल्शियम, पोटेशियम तथा कैडमियम का अयस्क कौन कौन से हैं? तो कैल्शियम का अयस्क है आपका डोलोमाइट, पोटेशियम का अयस्क है आपका नाइटर और कैडमियम का अयस्क है आपका ग्रीनोकाइट। याद रखिएगा ये तीनों के क्रमशः कैल्शियम का डोलोमाइट, पोटेशियम का नाइटर और कैडमियम का ग्रीनोकाइट।
बर्फ का द्रवणांक एवं हिमांक कितना है? तो जीरो डिग्री सेल्सियस आप सभी को पता होगा। आप कमेंट करके बताइए सबसे ज्यादा बर्फ का घनत्व कितने डिग्री सेल्सियस पर होगा। हो सकता है आपको क्वेश्चन आगे आ जाए, लेकिन फटाक से वीडियो को रोक के कमेंट कीजिए, सबसे ज्यादा बर्फ का घनत्व कितने डिग्री सेल्सियस पर होता है। एलपीजी में गंध के लिए क्या मिलाया जाता है? तो एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस जो हमारे घर में आती है, सल्फर के यौगिक है, उसका नाम है मिथाइल मरकप्टेन। हीरे का आपेक्षिक घनत्व तथा अपवर्तनांक होता है, तो आपेक्षिक घनत्व हीरे का होगा आपका 2.2 और अपवर्तनांक होगा 2.417। ये हीरे का अपवर्तनांक और आपेक्षिक घनत्व है। रिएक्टर में नियंत्रक छड़ के डैश में प्रयोग होता है, तो नियंत्रक छड़ के रूप में कैडमियम या बोरॉन की छड़ का प्रयोग किया जाता है। ये नियंत्रक छड़ होती है रिएक्टर में। अर्धचालक का उदाहरण क्या है? तो कार्बन अर्धचालक, सिलिकॉन अर्धचालक, जर्मेनियम, ये तीनों अर्धचालक के उदाहरण हैं, कार्बन, सिलिकॉन और जर्मेनियम। अर्धचालक पर ताप का क्या प्रभाव पड़ेगा? यदि टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो क्या होगा? तो यदि ताप बढ़ जाएगा तो अर्धचालक की चालकता बढ़ जाएगी, और ताप को कम कर दोगे, ठंडा कर दोगे तो अर्धचालक की चालकता कम हो जाएगी, घट जाएगी। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं। टेम्परेचर बढ़ा, अर्धचालक की चालकता बढ़ जाएगी, घटा, घट जाएगी, सिंपल है। अतिचालक का प्रतिरोध कितना होता है? तो नाम ही है भैया उसका सुपर कंडक्टर। अतिचालक मतलब सुपर कंडक्टर, प्रतिरोध जीरो होगा, बोलेगा जितनी करंट जाना हो जाओ हमारे अंदर से, हम आपको नहीं रोकेंगे करंट को। सोडा वाटर विलयन है, तो सोडा वाटर ये गैस द्रव का विलयन, गैस द्रव के अम्लों का विलयन कहलाता है सोडा वाटर। राजा कहा जाता है किसको? गैसों का राजा किसको कहा जाता है? तो गैसों का राजा कहा जाता है आपका H two S O four को गैसों का राजा कहा जाता है। ठोसों में ऊष्मा का संचारण होता है, तो ठोस में चालन विधि द्वारा ऊष्मा का संचारण, संचरण होता है, याद रखिएगा। कान पर ध्वनि का प्रभाव रहता है, तो कान पर एक बटे दसवें सेकंड तक ध्वनि का प्रभाव रहेगा। कोई आपको बोलेगा तो आपका कान एक बटे दसवें सेकंड तक उसका प्रभाव महसूस करता है। प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच की न्यूनतम दूरी कम से कम कितनी दूरी होनी चाहिए? तो 17 मीटर दूर हो गए तब आपको कोई यदि चिल्लाएगा 2 से 3 बार सुनाई देता है ना प्रतिध्वनि, इको कहते हैं जिसको, वो सुनाई देगा। अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण है, तो प्रकाश तरंग अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण है। अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण है, तो ध्वनि तरंगें ये अनुदैर्ध्य तरंगों का उदाहरण होती हैं। ध्वनि तरंगें गमन करती हैं, तो ध्वनि तरंगें जो हैं ये लंबवत गमन करती हैं। क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुका है। मनुष्य नहीं सुन सकता, तो पराश्रव्य तरंगों को मनुष्य सुन नहीं सकता, हमारे बस की बात नहीं है। चमगादड़ कौन सी तरंग निकालती है? यही पराश्रव्य तरंगें। सेकेंडरी लोलक का आवर्तकाल कितना है? तो 2 सेकंड होता है, एक बार इधर जाएगा, एक बार इधर जाएगा। पेंडुलम दिखा है। मानव नेत्र की स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी कितनी है? 25 सेंटीमीटर तक स्पष्ट दिखना चाहिए आपको, दिखना यदि आपका आंख अच्छी है तो।
सामान्य आंख के लिए दूरबिंदु क्या है? तो अनंत है सामान्य आंख के लिए दूरबिंदु। कैप्सूल का आवरण बना होता है तो कैप्सूल के आवरण स्टार्च के बने होते हैं, याद रखिएगा। अंडे का आवरण बना होता है तो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है अंडे का आवरण। मानव मस्तिष्क तथा सिर का अध्ययन से संबंधित शाखा कौन सी है? तो मानव के मस्तिष्क और सिर का अध्ययन करते हैं हम फ्रेनोलॉजी में, याद रखिएगा। डिहाइड्रेशन से प्राय कमी हो जाती है तो डिहाइड्रेशन पानी कम पियोगे तो डिहाइड्रेशन के शिकार हो जाओगे। सोडियम क्लोराइड की कमी हो जाती है सामान्य तौर पर। वस्तु का भार अधिकतम होता है तो निर्वात में वस्तु का भार अधिकतम होगा, याद रखिएगा। निर्वात में सबसे अधिकतम होगा भार। कृत्रिम सिल्क कहलाता है तो रेयॉन कृत्रिम सिल्क कहलाता है। आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मैंजीफेरा इंडिका आम का वैज्ञानिक नाम है। रेफ्रिजरेटर में जल को ठंडा करने के लिए प्रयोग किया जाता है तो अमोनिया गैस का प्रयोग किया जाता है रेफ्रिजरेटर में जल को ठंडा करने के लिए। रेफ्रिजरेटर के आविष्कार किसने किया था? तो जेम्स हैरिसन ने रेफ्रिजरेटर का आविष्कार किया था। किसने? जेम्स हैरिसन ने। रेफ्रिजरेटर में एक समान ताप को बनाए रखता है तो थर्मोस्टेट का काम है एक समान तापमान को बनाए रखना। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाजा खोल दिया जाए तो कमरे के ताप पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो गर्मी बढ़ जाएगी कमरे के अंदर। पेप्सिन प्रोटीन को बदलता है तो पेप्सिन प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में बदल देता है। गोबर गैस संयंत्र के आविष्कारक कौन थे? तो सी बी देसाई जी ये गोबर गैस संयंत्र के आविष्कारक थे। गोबर गैस से प्राप्त होने वाली गैस कौन सी है? तो मीथेन गैस गोबर गैस से प्राप्त होने वाली गैस कहलाती है। बायोगैस का महत्वपूर्ण घटक क्या है? तो मीथेन गैस बायोगैस का महत्वपूर्ण घटक है। सोडा वाटर बनाने के लिए कौन सी गैस यूज होती है? Carbon dioxide CO2 gas soda water बनाने के लिए यूज होती है। सभी गैस शून्य आयतन घेरेंगी किस टेम्परेचर पर? तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पर सभी गैसें शून्य आयतन घेरेंगी। अगला क्वेश्चन भी इसी संबंध से देखना अच्छे से। यह माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस है। परम शून्य तापमान कितना होता है? तो माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पांच सेंटीग्रेड सेल्सियस ये परम शून्य तापमान कहलाता है। द्रवित पेट्रोलियम गैस एलपीजी, एलपीजी का प्रमुख संघटक क्या है? तो ब्यूटेन और प्रोपेन होती है एलपीजी में, याद रखिएगा। बॉयल नियम लागू होता है तो नियत तापमान पर बॉयल नियम लागू होता है। एनटीपी सामान्य ताप एवं दाब पर किस गैस के एक मोल का आयतन कितना होगा? तो एनटीपी पर एक मोल का आयतन होगा बाईस दशमलव चार लीटर। सिगरेट लाइटर से निकलती है तो सिगरेट लाइटर में ब्यूटेन गैस भरी होती है। अम्ल वर्षा होता है तो SO2 और NO2 के कारण अम्ल वर्षा होगी, याद रखना। सल्फर डाइऑक्साइड नाइट्रोजन ऑक्साइड के कारण अम्ल वर्षा होगी। ब्लीचिंग पाउडर CaOCl2 होता है तो CaOCl2 ये कैल्शियम हाइपोक्लोराइड कहलाता है। क्या कहलाता है? कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। मानव द्वारा संश्लिष्ट प्रथम रेशा कौन सा है? तो मानव के द्वारा संश्लिष्ट सबसे पहला रेशा है आपका नायलॉन। सेलुलोज से बने कृत्रिम रेशे क्या कहलाते हैं? तो सेलुलोज से बने जो कृत्रिम रेशे होते हैं उनको रेयॉन कहा जाता है।
जीवाश्मों का उम्र ज्ञात किया जाता है तो रेडियो कार्बन डेटिंग विधि के द्वारा जीवाश्मों की उम्र को ज्ञात किया जाता है। पुरानी चट्टानों की आयु का आकलन किया जाता है तो यूरेनियम डेटिंग विधि द्वारा पुरानी चट्टानों की आयु का आकलन किया जाता है। कौन सी विधि? यूरेनियम डेटिंग विधि द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिए, हेलोजनों में सर्वाधिक प्रभावशाली कौन सा हेलोजन है? तो सबसे ज्यादा प्रभावशाली है फ्लोरीन हेलोजनों में। शहद का मुख्य घटक क्या है? तो फ्रक्टोज शहद का मुख्य घटक होता है, याद रखिएगा फ्रक्टोज। शर्करा को यकृत बदल देती है तो शर्करा को यकृत ग्लाइकोजन में बदल देती है। रंजक व खाद्य पदार्थ बनाने में प्रयोग किया जाता है तो कैरामल का प्रयोग किया जाता है रंजक और खाद्य पदार्थ बनाने के लिए। खाद्य पदार्थों को खराब होने से बचाने के लिए प्रयोग किया जाता है तो बेंजोइक अम्ल का प्रयोग किया जाता है खाद्य पदार्थों को खराब होने से बचाने के लिए। सत्य फल उत्पन्न होता है तो केवल अंडाशय में सत्य फल उत्पन्न होता है, याद रखिएगा। असत्य फल उत्पन्न होता है तो अंडाशय एवं पुष्प के अन्य भाग मतलब पुष्पासन या बाह्य दल में भी उत्पन्न हो सकता है असत्य फल। पौधे का प्रजनन अंग कौन सा है? तो फूल पौधे का प्रजनन अंग है। फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पोमोलॉजी ये फलों का अध्ययन कहलाता है। फूलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो एंथोलॉजी फूलों का अध्ययन कहलाता है। जल में विलेय विटामिन कौन कौन से है? तो विटामिन बी और सी ये दोनों जल में विलेय विटामिन हैं। वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा है? तो ए डी ई के ये वसा में घुलनशील घुल जाते हैं। मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? तो सेरेब्रम मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। अल्जाइमर रोग में मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो अल्जाइमर में मस्तिष्क प्रभावित होता है। इत्र की तीखी गंध अथवा सुगंध की पहचान मस्तिष्क के किस भाग द्वारा होती है? तो सेरेब्रम द्वारा होती है इत्र की तीखी गंध की पहचान। सुक्रोज में होता है तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज ये सुक्रोज में पाए जाते हैं। तत्काल ऊर्जा के लिए खिलाड़ी को क्या दिया जाता है? तो कार्बोहाइड्रेट्स दिए जाते हैं तत्काल ऊर्जा के लिए खिलाड़ी को। गन पाउडर मिश्रण होता है तो सल्फर का, चारकोल का और शोरा का मिश्रण होता है गन पाउडर। वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं तो पृष्ठ तनाव के कारण वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं। अशुद्धियों से द्रव का क्वथनांक क्या होगा? अशुद्धि मिला दोगे तो द्रव का क्वथनांक बढ़ जाएगा। कुपोषण होता है तो प्रोटीन की कमी से कुपोषण होगा, याद रखिएगा प्रोटीन की कमी के कारण। क्वाशियोरक एवं मरासमस की बीमारी होती है तो ये प्रोटीन की कमी से ये दोनों बीमारी होती है, क्वाशियोरक और मरासमस। बच्चों का मानसिक एवं शारीरिक विकास अवरुद्ध होता है तो थायरॉक्सिन की कमी के कारण दोनों चीज अवरुद्ध हो जाती है, मानसिक एवं शारीरिक विकास। मनुष्य में बुढ़ापा किस ग्रंथि से लुप्त हो जा हो जाने के कारण आता है? तो थाइमस ग्रंथि लुप्त हो जाती है, इसलिए बुढ़ापा आ जाता है। प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? सेलुलोज सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक है।
आरएनए का मुख्य कार्य क्या है? तो प्रोटीन का संश्लेषण आरएनए का मुख्य कार्य है। प्रोटीन बना होता है तो एमिनो अम्ल से प्रोटीन बना होता है। प्रोटीन का पाचन होता है तो पेप्सिन एंजाइम से प्रोटीन का पाचन होता है। प्रयोगशाला में संश्लेषित पदा, पहला कार्बनिक पदार्थ क्या है? तो यूरिया सबसे पहला बनाया गया पदार्थ है प्रयोगशाला में। प्रयोगशाला में यूरिया का संश्लेषण सर्वप्रथम किसने किया था? तो वोहलर ने सबसे पहले यूरिया का संश्लेषण किया था। यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना होता है? छियालीस प्रतिशत नाइट्रोजन होता है यूरिया में। यूरिया उर्वरक में नाइट्रोजन मौजूद होता है तो एमाइड के रूप में यूरिया जो है नाइट्रोजन मौजूद होता है। किसके रूप में? एमाइड के रूप में। यूरिया का रासायनिक सूत्र क्या है? तो NH2CONH2 urea का रासायनिक सूत्र है। यूरिया अधिकतम मात्रा में पाया जाता है तो मूत्र में अधिकतम मात्रा में यूरिया पाया जाता है। शरीर में यूरिया किस अंग में बनता है? तो यकृत में यूरिया बनता है। हमारे शरीर के यकृत में यूरिया बनता है। मूत्र दुर्गंध देता है तो यूरिया के कारण ही मूत्र का दुर्गंध आता है। अब यहाँ पे आगे का क्वेश्चन अगला है, दूध को पाश्चुरीकृत किया जाता है तो दूध को पाश्चुरीकृत बासठ डिग्री सेल्सियस पर किया जाता है। दूध का पीएच मान कितना होता है? तो 6.4 दूध का पीएच मान होता है। दूध के प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है? तो रेनिन एंजाइम दूध के प्रोटीन को पचाता है। दूध की शुद्धता मापी जाती है तो लैक्टोमीटर के द्वारा दूध की शुद्धता मापी जाती है। दूध खट्टा होता है तो दूध जो है ये जीवाणु के कारण खट्टा होता है दूध। पेनिसिलिन क्या है? तो पेनिसिलिन एक एंटीबायोटिक है, आप सभी को पता होगा। अंडे में प्रोटीन पाया जाता है तो उजले भाग में, जो सफेद व्हाइट भाग होता है उसमें प्रोटीन पाया जाता है अंडे में। रासायनिक दृष्टि से वाटर ग्लास क्या है? तो एक सोडियम सिलिकेट है वाटर ग्लास। दर्द निवारक दवाएं कहलाती हैं तो एनाल्जेसिक ये दर्द निवारक दवाएं हैं। दूध में पाई जाने वाली शर्करा कौन सी है? तो दूध में आपका लैक्टोज नाम की शर्करा पाई जाती है, याद रखिएगा। एंटीबायोटिक नष्ट करते हैं तो बैक्टीरिया को नष्ट कर देते हैं एंटीबायोटिक्स। किसको? बैक्टीरिया को। अंडाणु का निषेचन होता है तो फैलोपियन ट्यूब में अंडाणु का निषेचन होता है। द्रवों में, द्रव्यों में ऊष्मा का सर्वोत्तम संवाहक कौन है? तो पारा सबसे अच्छा ऊष्मा का संवाहक है। एंटीबायोटिक एम्पीसिलिन प्राप्त होती है तो एम्पीसिलिन आपकी ये बैक्टीरिया से प्राप्त होती है। हाइड्रोजन में सर्वाधिक मिश्रित तत्व कौन सा है? तो कार्बन हाइड्रोजन के अंदर सर्वाधिक मिश्रित तत्व है। कागज पर पुराने उंगलियों के चिन्हों को किसके, किससे विकसित किया जा सकता है? तो सिल्वर नाइट्रेट के घोल से विकसित किया जा सकता है। पुराने तेल चित्रों के रंगों को फिर से उबारने में काम में आता है तो हाइड्रोजन परऑक्साइड काम में आता है। डिहाइड्रेशन से प्रायः किस पदार्थ की कमी होती है? सोडियम क्लोराइड की कमी हो जाती है। पैक करने के लिए प्रयुक्त होने वाली सेल, सेल, सेलेफेन किससे बनी होती है? तो सेलोफेन ये ग्लूकोज एसीटेट से बनी होती है, सेलोफेन। चीनी शोधन के लिए प्रयुक्त रंजक कौन सा है? तो चीनी शोधन के लिए बोन ब्लैक का प्रयोग किया जाता है। व्यक्ति का भार लिफ्ट में अधिक होता है तो जो ऊपर की ओर गति से बढ़ रही हो उसमें अधिक होगा।
किसके साथ कास्टिक सोडा को उबालकर साबुन तैयार किया जाता है? तो वसा या फैट के साथ कास्टिक सोडा को उबालकर साबुन तैयार किया जाता है। श्यानता की इकाई क्या है? तो पॉइज श्यानता की इकाई कहलाती है। जैव यौगिक का निर्माण, जैव यौगिक का अनिवार्य तत्व क्या है? तो कार्बन जैव यौगिक का अनिवार्य तत्व है। अल्कोहल का प्रयोग किस तापमापी में किया जाता है? तो माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस से नीचे के तापमान वाले पर अल्कोहल का प्रयोग किया जाता है। किसी पदार्थ को गर्म करने पर आयतन बढ़ता है, यदि द्रव्यमान क्या रहेगा? तो द्रव्यमान यदि नियत रहेगा तो आयतन बढ़ जाएगा गर्म करने पर पदार्थ को। ध्वनि की चाल किस पर निर्भर करती है? तो माध्यम की प्रत्यास्थता पर, ध्वनि की चाल तथा घनत्व पर, इन दोनों पर निर्भर करेगी, माध्यम की प्रत्यास्थता और घनत्व पर। CO2 gas का प्राकृतिक, CO2 gas का प्रकृति क्या है? तो CO2 अम्लीय होती है। CO gas की प्रकृति क्या है? तो CO gas आपकी उदासीन होती है। संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिकतम कितनी हो सकती है? तो संयोजी इलेक्ट्रॉन अधिकतम 8 हो सकते हैं। दिया सलाई में प्रयोग होता है तो लाल फास्फोरस का दिया सलाई में प्रयोग होता है। कीटाणुनाशक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो विरंजक चूर्ण तथा डीडीटी का प्रयोग होता है कीटाणुनाशक के रूप में। साबुन बनाने की प्रक्रिया है तो सैपोनिफिकेशन साबुन बनाने की प्रक्रिया है। श्वसन क्रिया में निर्माण होता है तो ऊर्जा का निर्माण होगा जब भी श्वसन क्रिया होगी। श्वसन में शर्करा का होता है तो श्वसन में शर्करा का ऑक्सीकरण होता है। आमाशय में भोजन का पाचन किस माध्यम से होता है? तो अम्लीय माध्यम से होता है। हार्मोन का कार्य क्या है? तो सभी प्रकार के रासायनिक क्रियाओं को नियंत्रित करना हार्मोन का काम होता है। प्रतिवर्ती क्रिया का संचालन केंद्र है तो मेरुदंड ये प्रतिवर्ती क्रिया का संचालन केंद्र है। ऑटोमोबाइल के हाइड्रोलिक ब्रेक कार्य करते हैं तो ये पास्कल के नियम पर कार्य करते हैं। सोने को घोला जा सकता है तो सल्फ्यूरिक तथा नाइट्रिक एसिड में सोने को घोला जा सकता है। कॉर्क प्राप्त होता है तो कैक्टस या ओक के पेड़ से कॉर्क को प्राप्त किया जाता है। कोनेन प्राप्त किया जाता है तो सिनकोना की छाल से कोनेन प्राप्त होता है। मॉर्फिन तथा हीरोइन का मुख्य स्रोत क्या है? तो अफीम, मॉर्फिन और हीरोइन का मुख्य स्रोत है। ताड़पीन का तेल प्राप्त होता है तो चीड़ के पेड़ से ताड़पीन का तेल प्राप्त होता है। कॉफी में उत्तेजित पदार्थ कौन सा होता है? तो कैफीन उत्तेजक पदार्थ है कॉफी के अंदर। दूध में उपस्थित प्रोटीन है तो केसीन ये दूध में उपस्थित प्रोटीन होता है। तंबाकू में विषैला पदार्थ कौन सा होता है? तो निकोटीन तंबाकू में विषैला पदार्थ है। चांदी की चमक को काला करता है तो ओजोन गैस चांदी की चमक को काला कर देता है। टंगस्टन एवं हीरा का गलनांक बिंदु क्या है? टंगस्टन 3000 डिग्री सेल्सियस पर गल, गल, जो है गल जाता है और हीरा 3500 डिग्री सेल्सियस पर गल जाता है। इस्पात की कठोरता निर्भर करती है तो उसमें उपस्थित कार्बन की मात्रा पर निर्भर करेगी। भूमि पर पाए जाने वाला प्रथम पौधा कौन था, कौन सा है? तो ब्रायोफाइट्स भूमि पर पाए जाने वाले प्रथम पौधे हैं। मरुस्थल में उगने वाला पौधा कौन सा है? तो जीरोफाइट ये मरुस्थल में उगने वाला पौधा है। चट्टानों पर उगने वाला पौधा कौन सा है? तो लिथोफाइट्स ये चट्टानों पर उगने वाला पौधा है। गोबर पर उगने वाला कवक कौन सा है? तो क्रोप्रोफिल ये गोबर पर उगने वाला कवक है।
वृक्षों की छालों पर उगने वाले कवक लाइकेन कहलाते हैं, तो कार्टिकोलस कहा जाता है इनको, जो वृक्षों की छालों पर उग जाते हैं। सबसे बड़ा बीजांड कौन सा है? तो साइकस में सबसे बड़ा बीजांड होता है। संसार में सबसे लंबे पौधे संबंधित हैं, तो जिम्नोस्पर्म से संबंधित सबसे लंबे पौधे। आज का आखिरी क्वेश्चन, पृथ्वी की सतह से ऊपर जाने पर वायुमंडलीय दबाव पर क्या, दबाव पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो वायुमंडलीय दबाव आपका कम हो जाएगा। ये हो गए आपके सुपरफास्ट क्वेश्चन। इसके आगे क्वेश्चन मैं करा चुका हूं आपको एक हज-, आठ सौ एक से लेकर एक हजार तक के। जिसको भी वीडियो देखना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, जाके वहां से आप वीडियो देख सकते हो। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। चैनल पर पहली बार आए हैं, पूरा वीडियो देखा है, कमेंट करके बताइए किस किसने पूरा वीडियो देखा है, किस किसने पूरा वीडियो देखा कमेंट जरूर करिएगा। और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों को भी शेयर कर देना यदि आपको अच्छा।